नमस्कार दोस्तों, आपका अपना यूट्यूब चैनल एजुकेशनल जोन पर फिर से स्वागत है। Friends, मैं आज आपके लिए संविधान के भाग पाँच संघ सरकार जो आर्टिकल बावन से एक सौ इक्यावन के अंतर्गत आते हैं, इनके बारे में मुख्य मुख्य जानकारी प्राप्त करेंगे। तो Friends, फर्स्ट ऑफ ऑल संघ सरकार है क्या, इनको हमारे संविधान ने पांच भागों में डिवाइडेड किया है। फर्स्ट कार्यपालिका, सेकंड संसद, थर्ड राष्ट्रपति की विधायक शक्तियाँ, फोर्थ संघ की न्यायपालिका, फाइव भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। Friends, कार्यपालिका ये बावन से अठहत्तर के अनुच्छेद बावन से अठहत्तर अनुच्छेद में आते हैं। संसद निवासी से 122, राष्ट्रपति की विधायक शक्तियाँ 123 और संघ की न्यायपालिका 124 से एक और भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक अनुच्छेद 148 से एक सौ इक्यावन के अंतर्गत आते हैं। Friends, इन अनुच्छेदों को आप लोगों को याद करना ही पड़ेगा। तो चलते हैं Friends आगे की ओर। कार्यपालिका, सर्वप्रथम हम लोग कार्यपालिका के बारे में जानेंगे, आखिर ये कार्यपालिका है क्या। तो Friends, कार्यपालिका का कार्य क्या होता है? किसी बिल को लागू करने की शक्ति इन्हीं के पास होती है। यह जो कार्यपालिका का कार्य है या किसी बिल या विधेयक को यह खुद ही लागू करती है। Friends, एग्जाम्पल के तौर पर हम लोग देख सकते हैं, जब कोई बिल लोकसभा या राज्यसभा से पास होती है तो कहाँ आती है Friends? राष्ट्रपति के पास, हमारे प्रेसिडेंट के पास, प्रेसिडेंट जी के पास आती है। और ये प्रेसिडेंट जी क्या करते हैं, ये बिल को बिल पे सिग्नेचर करते हैं या बिल को बिल पे सिग्नेचर करते हैं या बिल पे सिग्नेचर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इनके पास वीटो शक्तियाँ होती हैं Friends. इसलिए राष्ट्रपति जी क्या करते हैं, ये बिल पे सिग्नेचर करते हैं या नहीं भी करते हैं, इनका जो मन होगा वो कर सकते हैं। तो अगर बिल पे सिग्नेचर कर देते हैं तो यह बिल एक एक्ट बन जाता है, लॉ बन जाता है। तो याद रखें Friends, लागू करने, कोई बिल को लागू करने की शक्ति किनके पास होती है? कार्यपालिका के पास, यानी कि राष्ट्रपति जी के पास। Friends, इसी प्रकार से राष्ट्रपति जी एक कार्यपालिका तो हुए ही, प्रधानमंत्री भी, प्रधानमंत्री जी भी एक कार्यपालिका हुए, राज्यपाल जी भी एक कार्यपालिका हुए, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया भी एक कार-, कार्यपालिका हुए, महान न्यायवादी भी एक कार्यपालिका हुए। तो चलते हैं Friends, I hope आप कार्यपालिका के बारे में जान गए होंगे। कार्यपालिका का कार्य क्या होता है Friends, कोई भी बिल या विधेयक को लागू करने की शक्ति इन्हीं के पास होती है। तो चलते हैं Friends, कार्यपालिका है क्या, आगे की ओर इनके बारे में मुख्यतः जानकारी प्राप्त करते हैं। तो Friends, कार्यपालिका को हम लोग देख सकते हैं, कार्यपालिका के अंतर्गत केंद्र की कार्यपालिका यह है Friends. केंद्र की कार्यपालिका में हम लोग राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद के बारे बारे में जानकारियां प्राप्त करेंगे। तो फर्स्ट है Friends राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट, ये अनुच्छेद बावन से बासठ और बहत्तर के अंतर्गत आते हैं राष्ट्रपति जी। जबकि उपराष्ट्रपति जी उनहत्तर तिरसठ से इकहत्तर के बीच में आते हैं। एंड प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद जी चौहत्तर से अठहत्तर के बीच में आते हैं। तो चलते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल राष्ट्रपति के कार्यों का निर्वहन देखते हैं, आखिर इनके क्या क्या कार्य हैं, क्या क्या ये कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये अनुच्छेद बावन से बहत्तर के अंतर्गत आते हैं। इन अनुच्छेदों को आप लोग ध्यान में रख लें। राष्ट्रपति जी अनुच्छेद बावन से बहत्तर के बीच में आते हैं। तो चलते हैं फ्रेंड्स आगे की ओर। ये आप देख सकते हैं अनुच्छेद बावन। फर्स्ट ये है अनुच्छेद बावन, जिनमें यह कहता है फ्रेंड्स भारत में एक राष्ट्रपति होगा या भारत का सर्वप्रथम नागरिक होगा या संघ की कार्यपालिका का अध्यक्ष होगा। ये फ्रेंड्स अनुच्छेद बावन के अंतर्गत आते हैं। भारत में एक प्रकार का राष्ट्रपति होगा और वह भारत का नागरिक होगा और संघ की कार्यपालिका का अध्यक्ष होगा। फ्रेंड्स यहाँ पे संघ की कार्यपालिका का वास्तविक अध्यक्ष प्रधानमंत्री जी होते हैं। आखिर देखें कैसे, तो फ्रेंड्स आर्टिकल 75 के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति जी करते हैं, ये तो बात एकदम सही है, पर जितने भी अन्य मंत्री हैं उनकी नियुक्ति प्रधानमंत्री के सिफारिश पर राष्ट्रपति करते हैं। हुआ ना फ्रेंड्स, राष्ट्रपति जी मुंह बोला अध्यक्ष, संघ की कार्यपालिका का मुंह बोला अध्यक्ष कौन सा है तो राष्ट्रपति जी, और वास्तविक अध्यक्ष कौन सा है तो हमारे प्रधानमंत्री जी। I hope आप अच्छे से समझ गए होंगे, संघ की कार्यपालिका का वास्तविक अध्यक्ष प्रधानमंत्री जी और मुंह बोला अध्यक्ष जिसे हम लोग सिर्फ अध्यक्ष बोलते हैं तो वो कौन, राष्ट्रपति जी। ये अनुच्छेद बावन के अंतर्गत आते हैं। चलते हैं अगले अनुच्छेद की ओर फ्रेंड्स, और राष्ट्रपति जी बावन से बासठ के अंतर्गत आते हैं। इनके बारे में हम लोग निम्न तरीकों से एक एक करके इनकी जानकारियां प्राप्त कर रहे हैं। तो अगले अनुच्छेद की ओर फ्रेंड्स, अगला अनुच्छेद आर्टिकल 53 ये है फ्रेंड्स। आर्टिकल 53 में राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में हम लोग जानते हैं। तो इसमें सर्वप्रथम हम लोग कार्यपालिका शक्ति, सेकंड विधायक शक्ति, थर्ड वित्तीय शक्ति, फोर्थ न्यायिक शक्ति, फाइव राजनीतिक शक्ति, सिक्स सैन्य शक्ति, सेवन आपातकालीन शक्ति, एट स्वविवेकी शक्ति। फ्रेंड्स इन शक्तियों के बारे में अगर जान गए तो कन्फर्म राष्ट्रपति जी के 80% लेक्चर कवर हो जाएगा, मतलब इनसे क्वेश्चंस छूटना इम्पॉसिबल है। तो चलते हैं फ्रेंड्स कार्यपालिका शक्ति के बारे में जानते हैं, राष्ट्रपति के पास कौन-कौन सी कार्यपालिका शक्ति है। तो फ्रेंड्स यहाँ आप देखते हैं राष्ट्रपति के पास कार्यपालिका शक्ति है और इस शक्ति में क्या करते हैं राष्ट्रपति जी, तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये क्या हो गया, हम्म, इस शक्ति में प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता तथा अन्य कैबिनेट मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सिफारिश पे करता है। इसीलिए यहाँ पे कंफर्म हो जाता है फ्रेंड्स, संघ की कार्यपालिका का वास्तविक अध्यक्ष प्रधानमंत्री जी, जबकि मुंह बोला अध्यक्ष राष्ट्रपति जी। ये कार्यपालिका शक्ति में ही, और ये फ्रेंड्स अनुच्छेद 75 के अंतर्गत आते हैं। और नेक्स्ट चलते हैं कार्यपालिका शक्ति एग्जीक्यूटिव पावर में फ्रेंड्स, इनमें विभिन्न ये ना विभिन्न राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति करते हैं, कैग की नियुक्ति करते हैं, भारत के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं, तीनों सेनाओं का हेड की नियुक्ति करते हैं, महान्यायवादी की नियुक्ति करते हैं, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करते हैं, अन्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति इत्यादि प्रधानमंत्री के सिफारिश पर राष्ट्रपति जी करते हैं। ये नहीं कि डायरेक्ट राष्ट्रपति जी नियुक्त करते हैं, जी नहीं, जितने भी अन्य मंत्रियां हैं वो प्रधानमंत्री के सिफारिश पर राष्ट्रपति जी करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट एग्जीक्यूटिव पावर में फ्रेंड्स, देखते हैं S C S T O B C जाति के लिए एक आयोग नियुक्त कर सकते हैं। कौन? हमारे राष्ट्रपति जी एस सी एस टी और ओ बी सी जाति के लिए एक कमीशन आयोग नियुक्त कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट पावर में फ्रेंड्स, देखते हैं ये विभिन्न राज्यों के सहयोग के लिए अंतर्राज्यीय परिषद की नियुक्ति कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अंतर्राज्यीय नियुक्ति, अंतर्राज्यीय परिषद की नियुक्ति ये अनुच्छेद 280 के अंतर्गत आता है, 280 के अंतर्गत अंतर्राज्यीय परिषद का गठन हुआ है। तो I hope आप क्लियर हो गए होंगे राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्ति में क्या-क्या आते हैं, आप लोग देख चुके हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में देखते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट शक्ति राष्ट्रपति के पास विधायिका शक्ति है, तो इनके बारे में हम लोग जानते हैं। फ्रेंड्स विधायिका शक्ति में राष्ट्रपति जी सिटिंग अरेंजमेंट, जिसे हम लोग बोलते हैं संयुक्त अधिवेशन बुला सकते हैं। राष्ट्रपति जी 12 मेंबर्स और 2 मेंबर्स को इलेक्टेड नॉमिनेटेड कर सकते हैं। इनके पास वीटो शक्तियाँ होती है। इस शक्ति के अंतर्गत राष्ट्रपति के पास अभिभाषण देने की शक्ति होती है और संसद के सत्रावासन की अवधि में अध्यादेश जारी कर सकती है। तो चलते हैं इनमें से एक एक शक्तियों के बारे में जानते हैं विस्तृत रूप से। तो फ्रेंड्स ये संयुक्त अधिवेशन सिटिंग, सिटिंग अरेंजमेंट की व्यवस्था ये आर्टिकल 108 के अंतर्गत आती है, आप लोग याद कर लें। ये अनुच्छेद 108 के अंतर्गत सिटिंग अरेंजमेंट की व्यवस्था है। आखिर सिटिंग अरेंजमेंट क्यों बुलाई जाती है, तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, जब कोई बिल लोकसभा से पास होकर राज्यसभा में या राज्यसभा से पास होकर लोकसभा में जाकर विवादित हो जाती है तो उस समय राष्ट्रपति जी सिटिंग अरेंजमेंट की व्यवस्था करवाती है और दोनों सभाओं को एक साथ बुलाती है। और पर याद रखें फ्रेंड्स, दोनों सभाओं को बुलाने का कार्य राष्ट्रपति जी करते हैं, पर सिटिंग अरेंजमेंट की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करती है, ना कि राज्यसभा अध्यक्ष। संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करती है। तो चलते हैं आगे की ओर फ्रेंड्स। सेकेंड है फ्रेंड्स, राज्यसभा में 12 मेंबर्स और लोकसभा में 2 मेंबर्स को नॉमिनेटेड कर सकते हैं। कौन? राष्ट्रपति जी। इनके पास ये विधायिका शक्ति होती है फ्रेंड्स, याद रखें। राज्यसभा में ये 12 मेंबर्स और लोकसभा में 2 मेंबर्स को नॉमिनेटेड करती है। फ्रेंड्स वर्तमान में राज्यसभा के सदस्यों की संख्या 245 होती है, जिनमें से 233 स्टेट के द्वारा इलेक्टेड होते हैं और 12 राष्ट्रपति जी के द्वारा नॉमिनेटेड होते हैं। और लोकसभा में कुल मेंबर्स की संख्या वर्तमान में कितनी है फ्रेंड्स? 545, जिनमें से 543 स्टेट्स के द्वारा इलेक्टेड होते हैं और टू राष्ट्रपति जी के द्वारा नॉमिनेटेड होते हैं। I hope आप अच्छे से समझ गए होंगे। और नंबर थर्ड शक्तियाँ, विधायिका शक्तियाँ के बारे में जानते हैं। तो थर्ड है फ्रेंड्स, इनके पास वीटो शक्तियाँ होती है। फ्रेंड्स, वीटो शक्तियाँ तीन प्रकार की होती है। एक जेबी वीटो होती है, सेकेंड आत्यंतिक वीटो होती है और थर्ड स्थगन वीटो होती है। फ्रेंड्स, इन वीटो शक्तियाँ के बारे में हम लोग विस्तृत जानकारियाँ नेक्स्ट क्लास में प्राप्त करेंगे। अभी के लिए यहाँ पे जान जाए, वीटो शक्तियाँ तीन प्रकार की होती है। एक जेबी वीटो होती है, यहाँ पे लिख देता हूँ कॉर्नर में फ्रेंड्स, एक जेबी वीटो होती है जिसे हम लोग कहते हैं जेबी पॉकेट वीटो, एक जेबी वीटो होती है। सेकेंड आत्यंतिक वीटो होती है एंड थर्ड स्थगन वीटो होती है। I hope आप क्लियर हो गए होंगे। राष्ट्रपति जी के पास तीन प्रकार की वीटो शक्तियां होती है, फर्स्ट जेबी, सेकंड आत्यंतिक और थर्ड स्थगन वीटो। फ्रेंड्स, जेबी वीटो में क्या होता है, इनके बारे में कुछ बेसिक नॉलेज जान लेते हैं। फ्रेंड्स, जेबी वीटो में क्या होता है, राष्ट्रपति जी जब कोई बिल राष्ट्रपति जी के पास आते हैं तो ये बिल या विधेयक राष्ट्रपति जी इन पर नज़र ही नहीं देते हैं, मतलब यह बिल पड़ा का पड़ा ही रह जाता रह जाता है। अब चलते हैं फ्रेंड्स, आत्यंतिक वीटो के बारे में हम मुख्यतः जानकारी प्राप्त करते हैं। फ्रेंड्स, आत्यंतिक वीटो में क्या होता है, जब कोई बिल राष्ट्रपति जी के पास आते हैं तो राष्ट्रपति जी यह बिल को देखकर फिर से रख देते हैं, मतलब उस बिल पर कोई भी कार्य शुरू नहीं करते हैं, मतलब यह भी बिल एक तरह से रह कर धड़ा का धड़ा ही रह जाता है। और स्थगन वीटो में क्या होता है, जब कोई बिल लोकसभा राज्यसभा से पास होकर राष्ट्रपति जी के पास आती है तो यह बिल में राष्ट्रपति जी फिर से वह बिल को सुधारने का कार्य करती है और लोकसभा और राज्यसभा के पास भेज देती है कि यह बिल में ये कमियां हैं, इन्हें सुधार कर कृपया मेरे पास लाएँ। तो I hope आप क्लियर हो गए होंगे। और फिर से जब सुधार कर लोकसभा या राज्यसभा वह बिल को सुधार कर राष्ट्रपति जी के पास होते जाते हैं तो राष्ट्रपति जी फ्रेंड्स इस बिल में कौन सी स्थगन बिल में राष्ट्रपति जी बाध्यकारी होते हैं थर्ड टाइम सिग्नेचर करने के लिए। I hope आप क्लियर हो गए होंगे, वीटो शक्तियाँ आप लोग जान गए होंगे। फ्रेंड्स, नंबर फोर विधायक शक्ति में इस शक्ति के अंदर राष्ट्रपति के पास अभिभाषण देने की शक्ति होती है। अभिभाषण देने मतलब एक तरह से भाषण देने की शक्ति होती है। फ्रेंड्स, राष्ट्रपति जी दो टाइम भाषण देते हैं, एक टाइम कब, जब यह बजट सत्र प्रारंभ होता है उस टाइम राष्ट्रपति जी भाषण देते हैं, और एक टाइम जब राष्ट्रपति जी शपथ ग्रहण करते हैं ठीक उसके बाद अभिभाषण देते हैं। तो I hope I hope आप क्लियर हो गए होंगे राष्ट्रपति के पास जी के पास ये विधायक शक्तियाँ हैं। और थर्ड है फ्रेंड्स, सबसे लास्ट है, संसद के सत्रावासन की अवधि में अध्यादेश जारी कर सकता है। फ्रेंड्स, ये आर्टिकल अध्यादेश जारी वन टू थ्री मतलब अनुच्छेद एक सौ तेईस के अंतर्गत आता है अध्यादेश जारी करने की शक्ति। और रही बात राष्ट्रपति जी कब अध्यादेश जारी करते हैं, तो ये ध्यान में रखें, जब कोई सभा, जैसे हो गया लोकसभा या राज्यसभा, सत्र में नहीं चल रहा हो, मतलब अवकाश में हो, मतलब छुट्टी में हो, और कोई कार्य जो जनहित में हो, मतलब वह ज़रूर से ज़रूर तुरंत पास करवाना हो, उसके लिए राष्ट्रपति जी अध्यादेश जारी करते हैं और राज राज्यसभा और लोकसभा को तुरंत अरेंजमेंट करने की व्यवस्था करती है। I hope आप क्लियर हो गए होंगे। चलते हैं राष्ट्रपति जी के नेक्स्ट शक्तियों के बारे में जानकारियाँ प्राप्त करते हैं। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है राष्ट्रपति जी के पास सौ विवेकी शक्ति। इसमें राष्ट्रपति जी क्या करते हैं आप देख सकते हैं। इसमें राष्ट्रपति जी अपनी बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं और कानून बनाते हैं। यहाँ पर मतलब राष्ट्रपति जी अपनी बुद्धिमानी से कार्य करते हैं और कानून बनाते हैं। जैसे कि हम लोग एग्जाम्पल के तौर पर देख सकते हैं वीटो शक्ति में, अभी आपको हम लोग बताएं, हमने बताया वीटो शक्ति में वीटो शक्तियाँ तीन प्रकार की होती है। एक फर्स्ट होता है जेबी वीटो, जिसमें बिल या विधेयक रखा का रखा रह जाता है, मतलब इनके पास विवेकी शक्तियाँ होती है, खुद की शक्तियाँ होती है, ये कुछ भी उस बिल पर कर सकते हैं, मतलब उन पर बोलने का कोई किसी का अधिकार नहीं होता है। तो वीटो शक्तियाँ में सेकेंड है प्रधानमंत्री की नियुक्ति में, थर्ड है सरकार को कुछ समय देकर बस बर्खास्त करने में इत्यादि में राष्ट्रपति के पास सौ विवेकी शक्तियाँ होती है। शर्तें आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इनकी शर्त यह है प्रधानमंत्री की नियुक्ति में यह शर्त है, अगर कोई भी प्रत्याशी पूर्ण बहुमत में ना हो तो इस परिस्थिति में राष्ट्रपति जी अपनी स्वविवेकी शक्तियों का प्रयोग कर किन्हीं को भी पीएम चुन सकते हैं। मतलब बहुत सारे प्रत्याशी जब खड़ा होते हैं फ्रेंड्स चुनाव के लिए, तो उनमें से वो जो प्रत्याशी होते हैं अगर more than fifty percent seat above नहीं कर पाते हैं, मतलब पूर्ण बहुमत में नहीं आ पाते हैं, तो राष्ट्रपति जी किन्हीं को भी, मतलब उनके पास सौ विवेकी शक्तियाँ आ जाती है और किन्हीं को भी वो प्रेसिडेंट सॉरी प्राइम मिनिस्टर के तौर पर उन्हें प्राइम मिनिस्टर के तौर पर नियुक्त कर सकते हैं। अगर राष्ट्र अगर कोई भी प्रत्याशी पूर्ण बहुमत में आ जाए तो यहाँ पर साफ लिखा हुआ है फ्रेंड्स, कोई भी प्रत्याशी पूर्ण बहुमत में आ जाए तो राष्ट्रपति जी बाध्यकारी होंगे उन्हीं को प्राइम मिनिस्टर चुनने के लिए। I hope आप क्लियर हो गए होंगे, सौ विवेकी शक्तियाँ के बारे में जान गए होंगे। तो चलते हैं अगली शक्तियाँ की ओर। अगली शक्तियाँ में देखते हैं फ्रेंड्स, इसके आगे आर्टिकल चौवन है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स जितनी भी शक्तियां हैं कुल एट प्रकार की शक्तियां, ये पूरे शक्तियां जितने भी राष्ट्रपति की शक्तियां इनका अलग लेक्चर या अलग क्लास ले लूँगा। तो चलते हैं आर्टिकल चौवन की ओर फ्रेंड्स। अनुच्छेद चौवन देखिए क्या करता है फ्रेंड्स। राष्ट्रपति के चुनाव के लिए एक निर्वाचक मंडल की व्यवस्था की जाएगी, ये आर्टिकल चौवन कहता है। फ्रेंड्स निर्वाचक मंडल में हम लोग देख सकते हैं एमपी होते हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, मतलब सांसद होते हैं, एमएलए होते हैं मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, मतलब विधायिका होते हैं, यहाँ पर भी एमएलए होते हैं फ्रेंड्स। ये संघ राज्य क्षेत्र यूनियन टेरिटरी टेरिटरी से एमएलए होते हैं और ये हमारे स्टेट से होते हैं। तो I hope आप क्लियर हो गए होंगे।
निर्वाचक मंडल में एमपी होते हैं, एमएलए होते हैं स्टेट से और एमएलए होते हैं यूनियन टेरिटरी से। पर फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि नॉमिनेटेड नहीं होते हैं, मतलब लोकसभा से जो दो सदस्य नॉमिनेट करके राष्ट्रपति जी लाते हैं वो एमपी नहीं बन, वो नहीं होते हैं। और राज्यसभा से जो बारह सदस्य राष्ट्रपति जी नॉमिनेटेड करते हैं वो भी नहीं होते हैं। तो I hope आप क्लियर हो गए होंगे कि यहाँ पे नॉमिनेटेड नहीं होते हैं, मतलब जितने भी होते हैं एमपी सब निर्वाचित होते हैं, स्टेट के द्वारा मनोनीत नहीं होते हैं। तो चलते हैं आगे की ओर, देखते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स जितने भी एमपी होते हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 233 एमपी हैं जो हमारे राज्यसभा के हैं, सिर्फ इलेक्टेड, नॉमिनेटेड नहीं। 543 हैं, ये भी इलेक्टेड है, नॉमिनेटेड नहीं। यहाँ पर एमएलए हैं 4009 एमएलए मिलकर राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं और यहाँ पर सात सौ छिहत्तर लोग मिलकर राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं और यूनियन टेरिटरी से हंड्रेड लोग मिलकर राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं। I hope आप क्लियर हो गए होंगे। फिर से फ्रेंड्स इनमें नॉमिनेटेड का बात एकदम नहीं करना है, इनमें सिर्फ इलेक्टेड का बात करना है। एमपी इलेक्टेड हो, एमएलए इलेक्टेड हो और यूनियन टेरिटरीज का भी एमएलए इलेक्टेड हो। चलते हैं अगले अनुच्छेद की ओर फ्रेंड्स, और फिर से हम लोग बता देते हैं अनुच्छेद बावन क्या है फ्रेंड्स, भारत में एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद तिरपन क्या कहता है, राष्ट्रपति की शक्तियाँ। अनुच्छेद चौवन में भारत में एक निर्वाचक मंडल की व्यवस्था होगा जिनमें कौन-कौन से प्रत्याशी भाग लेंगे राष्ट्रपति को चुनने के लिए। तो आप लोग देख सकते हैं राष्ट्रपति को चुनने के लिए कौन-कौन से प्रत्याशी भाग लिए हैं, एक एमपी, दूसरा एमएलए, तीसरा भी एमएलए, वो भी एमएलए कौन सा, ये संघ राज्य क्षेत्र से, ये राज्य से, और ये एमपी है संघ राज्य क्षेत्र से और राज्य से, दोनों से। I hope आप क्लियर हो गए होंगे। तो चलते हैं अगले अनुच्छेद की ओर। फ्रेंड्स अगला अनुच्छेद आपके पास ये रहा आर्टिकल 55। जब हम लोग निर्वाचक मंडल की व्यवस्था कर दिए तो उसके बाद हम राष्ट्रपति को किस तरीके से चुनेंगे ये जानते हैं। आर्टिकल 55 ये कहता है राष्ट्रपति को चुनने का तरीका। तो फ्रेंड्स राष्ट्रपति को चुनने का तरीका यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं। राष्ट्रपति को चुनने का तरीका किस प्रकार से, तो यह समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व और एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव करने का तरीका होता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं राष्ट्रपति का चुनाव करने का तरीका समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व और एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा किया जाता है। आखिर यह समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व क्या है, इनके बारे में जानकारियां प्राप्त करते हैं। तो चलते हैं फ्रेंड्स, समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व के बारे में जानते हैं।
Friends, इससे पहले आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कुल एमपी कितने हैं, सात सौ छिहत्तर। कुल एमएलए कितने हैं, चार हज़ार नौ। और कुल एमएलए यूनियन टेरिटरी से कितने हैं, हंड्रेड। ये बात आप लोग माइंड में बैठा लें। कितने एमपी सात सौ छिहत्तर, यून और एमएलए कितने चार हज़ार नौ और एमएलए कितने यूनियन टेरिटरी से हंड्रेड। तो चलते हैं राष्ट्रपति के चुनाव के तरीका देखते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक विधायक का मत मूल्य क्या होता है, राज्य विधानसभा के निर्वाचित कुल सदस्य, राज्य विधानसभा के निर्वाचित कुल सदस्य ऊपर है राज्य की कुल जनसंख्या गुने वन बटे थाउजेंड। फिर से फ्रेंड्स, ये एक विधायक का मत मूल्य आता है। और यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं विधायक कुल कितने हैं फ्रेंड्स, चार हज़ार नौ। एमएलए कितने हैं, आप लोग देखे थे निर्वाचक मंडल में एमएलए कितने थे, चार हज़ार नौ। और एक विधायक का मत मूल्य कितना, तो राज्य की कुल जनसंख्या बटे राज्य विधानसभा के निर्वाचित कुल सदस्य गुना वन बटे थाउजेंड, यानी कि इन एक विधायक का मत मूल्य थाउजेंड से डिवाइडेड करेंगे तो बहुत कम आएगा फ्रेंड्स, बहुत कम। एक अनुमान के दृष्टि से आप लोग लगा सकते हैं, जब थाउजेंड से डिवाइडेड करेंगे तो बहुत कम आएगा, लगभग पच्चीस, तीस या पैंतीस एक विधायक का मत मूल्य आएगा। और एक संसद का मत मूल्य जानते हैं फ्रेंड्स, एक संसद का मत मूल्य होता है संसद के निर्वाचित सदस्यों की कुल सदस्यों की कुल सदस्य संख्या और ऊपर है सभी राज्य के विधायकों के मतों की कुल संख्या। फिर से फ्रेंड्स इसे एक बार और देख लें, संसद के निर्वाचित सदस्य, जितने भी निर्वाचित सदस्य हैं उसके सदस्यों की कुल संख्या। तो संसद के कितने निर्वाचित सदस्य थे फ्रेंड, सात सौ छिहत्तर। आप लोग निर्वाचक मंडल में देखे थे संसद में निर्वाचित सदस्य कितने थे, सात सौ छिहत्तर। और सभी राज्य के विधायकों के मतों का कुल मूल्य। फ्रेंड्स अभी हम एक विधायक के मतों का कुल मूल्य लगभग कितना निकाले थे, पच्चीस। कितना निकाले थे, पच्चीस। और यहाँ पर क्या बोल रहा है, सभी राज्यों के विधायकों का कुल मूल्य। तो सभी राज्य कितने राज्य हैं फ्रेंड्स, उनतीस। उनतीस गुना पच्चीस करने पर लगभग कितना आएगा, सात सौ। तो एक संसद का मत मूल्य लगभग सात सौ और यहाँ पर एक विधायक का मत मूल्य लगभग सात सौ ही आएगा। आप लोग देख सकते हैं, यही है समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली। अगर यह नियम, अगर यह सूत्र, अगर यह नियम नहीं बना होता तो आप लोग गौर सक, कर सकते हैं कि एक विधायक अगर वोट देने जाता तो विधायकों की संख्या बढ़ जाती, जबकि लोकसभा और राज्यसभा में कुल कितने एमपी हैं फ्रेंड्स, सात सौ छिहत्तर। तो सांसद जिसे हम लोग बोलते हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, एमपी की संख्या घट जाती। इसीलिए हमारी संघीय व्यवस्था में इस प्रकार की व्यवस्था की गई है कि केंद्र और राज्य से, मतलब एमपी और एमएलए की जितनी वोटिंग आएगी ना फ्रेंड्स, वो समान अनुपातिक आएगी, मतलब 700 इससे भी 700 इससे भी। I hope आप क्लियर हो गए होंगे। ये है हमारा समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली। फ्रेंड्स इस सूत्र को आप लोग याद कर सकते हैं, ये सूत्र कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, आगे प्रोसेस की ओर देखते हैं फ्रेंड्स क्या है आखिर एकल संक्रमणीय मत पद्धति। राष्ट्रपति के चुनने का तरीका दो तरीकों से होता है, एक होता है समान अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली, सेकंड होता है एकल संक्रमणीय मत पद्धति। तो एकल संक्रमणीय मत पद्धति में जितने भी एमपी या एमएलए हैं उनके पास एक मतदाता पत्र दिए जाते हैं। किसके द्वारा फ्रेंड्स? तो इलेक्शन कमीशन के द्वारा। वो इलेक्शन कमीशन क्या करते हैं, वरीयता क्रम में उसके पीछे इस प्रकार का आप देख सकते हैं, इस प्रकार का टेबल बना होता है और जितने भी एमपी और एमएलए हैं वो एमपी एमएलए वरीयता क्रम में वोट देते हैं। देखिए अगर सपोज में कोई भी वोटर, सपोज में मैं ही एक वोटर हूँ, एक प्रकार का एमपी हूँ, तो मुझे या मतदाता पत्र दिया गया है, तो मैं फर्स्ट प्रेफरेंस डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को करूँगा, सेकंड प्रणब मुखर्जी को और थर्ड डॉक्टर जाकिर हुसैन को। कुछ और न्यू प्रत्याशी आएंगे, कुछ और बहुत सारे एमपी होंगे जो तीन इन्हें देंगे, दो इन्हें देंगे, एक इन्हें देंगे। तो इनमें से क्या होता है ना फ्रेंड्स, वरीयता क्रम में दिया जाता है और देखा जाता है जिनका वोट 50% से अधिक हो, मतलब कुल वैध मत का, कुल वैध मत बटे दो प्लस वन, मतलब मोर देन 50% एबव अगर कोई कोई भी प्रत्याशी को मिल जाता है तो वह चुनाव जीत जाते हैं। ये सिंपल बात है। अगर क्या होता है कभी कभी फ्रेंड्स मतदाता सूची में क्या होता है ना, जितने भी प्रत्याशी खड़ा हुए हैं वो प्रत्याशी को 50% से अधिक सीट नहीं मिल पाती है, तो उनमें से जो सबसे कम सबसे कम बहुमत प्राप्त किए हुए रहते हैं उन्हें मतदाता सूची पत्र से हटा दिया जाता है और फिर दूसरे चक्र की मतगणना होती है। और आप लोग याद कर चुके होंगे वीवी गिरी दूसरे चक्र की मतगणना में चुने जाने वाला राष्ट्रपति है। तो I hope आप क्लियर हो गए होंगे। ये है राष्ट्रपति का चुनाव का तरीका। तो चलते हैं फ्रेंड्स आगे की ओर। आगे आर्टिकल 55 क्या कहता है ये देखते हैं। अनुच्छेद सॉरी आर्टिकल 55 ये है फ्रेंड्स राष्ट्रपति को चुनने का तरीका, और आर्टिकल 56 है राष्ट्रपति का कार्यकाल। ये सिंपल है फ्रेंड्स, राष्ट्रपति का कार्यकाल ये है जब से राष्ट्रपति जी अपने पद धारण करते हैं ठीक उसी समय से लेकर पाँच वर्ष तक अपने पद पर बने रहते हैं। एकदम सही बात है। जब भी कोई राष्ट्रपति जी अपने पद धारण करते हैं या शपथ लेते हैं, जिस समय शपथ लेते हैं ना, ठीक उसी समय से लेकर अगले पाँच वर्ष तक वो अपने पद पर बने रहते हैं। और फ्रेंड्स, राष्ट्रपति जी उपराष्ट्रपति जी को त्याग पत्र देते हैं। ये है आपका आर्टिकल 56। फिर से फ्रेंड्स एक बार आप लोग देख लें, आर्टिकल 52 क्या कहता है, भारत में एक राष्ट्रपति होगा, एकदम सही है। आर्टिकल 53 राष्ट्रपति की शक्तियां हैं, एकदम सही है। आर्टिकल 54 क्या है फ्रेंड्स, निर्वाचक मंडल की व्यवस्था, मतलब निर्वाचक मंडल में कौन-कौन से सदस्य भाग लिए हैं, ये है। आर्टिकल 55 राष्ट्रपति को चुनाव करने का तरीका। आर्टिकल 56 आप लोग पढ़ रहे हैं यहाँ पे, देख रहे हैं यहाँ पे क्या है आर्टिकल 56 कार्यकाल। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर, अनुच्छेद 57 की जानकारियाँ प्राप्त करते हैं। तो फ्रेंड्स अनुच्छेद 57 में है राष्ट्रपति का पुनः निर्वाचन। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं भारत में एक व्यक्ति जितनी बार चाहे उतनी बार राष्ट्रपति पद के लिए नामांकन करा सकते हैं। अगर वह नामांकन कराते तो जीत भी सकते हैं, नहीं भी जीत सकते हैं। पर यूएसए में ऐसा टर्म नहीं है। यूएसए में एक राष्ट्रपति मात्र दो ही बार राष्ट्रपति पद के लिए राष्ट्रपति पद के लिए नामांकन करा सकते हैं। चाइना में भी आप देख सकते हैं, यूके में भी आप देख सकते हैं, सॉरी यूके में तो तानाशाह है, तो यूएसए में आप, चाइना में आप देख सकते हैं। तो I hope आप क्लियर हो जाए हो गए होंगे। और फ्रेंड्स इनके लिए कम से कम 50 सदस्य प्रस्तावक और 50 सदस्य अनुमोदक होना चाहिए। यहाँ पे बहुत से लोग प्रस्तावक और अनुमोदक के बारे में शायद ही जानते होंगे। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं प्रस्तावक क्या है, तो ये बहुत बड़ा क्राइटेरिया है। प्रस्तावक राष्ट्रपति पद के नामांकन के लिए 50 एमपी या एमएलए जो भी निर्वाचक मंडल के मतलब इलेक्ट्रल बोर्ड के सदस्य हैं उनमें 50 सदस्य प्रस्तावक होना चाहिए, मतलब उनका सपोर्टर 50 मेंबर्स एमपी या एमएलए होना चाहिए, एक शर्त। नंबर दूसरा है 50 सदस्य अनुमोदक होना चाहिए, मतलब फ्रेंड्स ये जो 50 सदस्य राष्ट्रपति जी का सपोर्टर हैं इनमें भी 50 सदस्य अनुमोदक होना चाहिए। मतलब इस 50 सदस्य का जो सिलेक्टेड हुआ है, ये जो 50 सदस्य प्रस्तावक के रूप में राष्ट्रपति जी को सिलेक्टेड किए हैं, ठीक यही 50 सदस्य को और 50 सदस्य इनका सपोर्टर में रहेंगे, तभी यह राष्ट्रपति पद के लिए खड़ा हो सकते हैं। मतलब कुल मिलाकर इनके पास 100 एमपी या एमएलए इनके सपोर्टर में रहना चाहिए और उपराष्ट्रपति जी के पास 20 सदस्य प्रस्तावक और 20 सदस्य अनुमोदक होते हैं। I hope आप क्लियर हो गए होंगे। तो चलते हैं अगले आर्टिकल की ओर फ्रेंड्स। अगला आर्टिकल आपके पास है आर्टिकल 58 योग्यता। आप देख सकते हैं Friends, आर्टिकल 58 योग्यता में सर्वप्रथम बोलता है या भारत का नागरिक हो, कम से कम 35 वर्ष पूरा कर चुका हो, किसी लाभ के पद पर ना हो, लोकसभा के सदस्य बनने योग्य हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कम से कम 35 वर्ष पूरा कर चुका हो, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा कितनों भी वर्ष पूरा कर ले, मतलब राष्ट्रपति पद के लिए अधिकतम सीमा की गणना संविधान में नहीं की गई है। I hope आप क्लियर हो गए होंगे। और सेकंड है, थर्ड है, किसी लाभ के पद पर ना हो, मतलब कोई भी प्रॉफिट सीट पर नहीं हो, कोई भी सरकारी पोस्ट पर नहीं हो, यही माना जाता है किसी लाभ के पद पर ना हो। चलते हैं फ्रेंड्स अगले अनुच्छेद की ओर। ये है हमारे पास आर्टिकल 59। देख सकते हैं आर्टिकल 59 क्या कहता है। इससे पहले आप लोग यहाँ पे जानकारियाँ प्राप्त कर ले फ्रेंड्स। आर्टिकल 52 क्या था, भारत में एक राष्ट्रपति होगा। आर्टिकल 53 राष्ट्रपति की शक्तियाँ। आर्टिकल 54 निर्वाचक मंडल, जबकि आर्टिकल 55 क्या था फ्रेंड्स, राष्ट्रपति को चुनने का तरीका। आर्टिकल 56 क्या था, कार्यकाल। और आर्टिकल 57 यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं राष्ट्रपति का पुनः निर्वाचन। और आर्टिकल 58 क्या है फ्रेंड्स, योग्यता। आप लोग क्लियर हो गए होंगे। तो चलते हैं आर्टिकल 59 की ओर। यह है आर्टिकल 59 राष्ट्रपति के कार्यकाल की दशाएँ। फ्रेंड्स आर्टिकल 59 ये मेन लीड हुआ, मतलब राष्ट्रपति का जितना भी अनुच्छेद है बावन से बासठ, फिर एक अनुच्छेद बहत्तर, फिर के एक और अनुच्छेद चौहत्तर, ये सारे अनुच्छेद का मुख्य कौन हुआ, आर्टिकल उनसठ, क्योंकि उनसठ में सभी जानकारियाँ, जितने भी राष्ट्रपति के बारे में जानकारियाँ हैं सब आर्टिकल उनसठ में वर्णित है। देख सकते हैं आप राष्ट्रपति के कार्यकाल की दशाएं, मतलब ये अपने कार्यकाल के समय जितने भी इनके पास शक्तियाँ होती है, जितने भी इनके पास फंक्शन होते हैं, कार्यकाल के समय किनको त्यागपत्र दे सकते हैं, किनको त्यागपत्र नहीं दे सकते हैं, कि इनके पास योग्यता क्या होती है, सब आर्टिकल उनसठ के अंतर्गत आते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अपने कार्यकाल के समय अपनी शक्तियों का प्रयोग करना, इन पर महाभियोग लगाया जा सकता है, अध्यादेश जारी कर सकते हैं, संयुक्त अधिवेशन बुला सकते हैं। तो I hope आप क्लियर हो गए होंगे। आर्टिकल 59 जितने भी आर्टिकल्स राष्ट्रपति पद के लिए हैं सबका एक प्रकार का लीडर है, मुखिया है। तो चलते हैं अगले प्रश्न, अगले अनुच्छेद की ओर फ्रेंड्स। आर्टिकल 60 शपथ, इजी है फ्रेंड्स। आर्टिकल 60 में याद रखने का है शपथ। तो राष्ट्रपति जी पद ग्रहण करने से पूर्व देख सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश या उसकी अनुपस्थिति में वरिष्ठतम न्यायाधीश के सामने शपथ ग्रहण करती है और निम्नलिखित बातें बोलती हैं। क्या बातें बोलती है देखते हैं फ्रेंड्स। जनता की सेवा और कल्याण में निरंतर रहूंगा, नम्रता पूर्व राष्ट्रपति पद के लिए कार्यपालन करूंगा, संविधान के विधि का संरक्षण करूंगा। ये राष्ट्रपति जी शपथ ग्रहण करते टाइम ये तीनों बात मुख्यतः बोलती है। ये राष्ट्रपति जी के शपथ के बारे में। और ये शपथ कहाँ लेती है फ्रेंड्स, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश या उसकी अनुपस्थिति में वरिष्ठतम न्यायाधीश के समीप। तो चलते हैं अगले अनुच्छेद की ओर फ्रेंड्स। अगला अनुच्छेद आर्टिकल 61 महाभियोग है।
तो आर्टिकल महाभियोग है क्या, आप देख सकते हैं। अनुच्छेद इकसठ में कहा गया है, अगर हमारे राष्ट्रपति जी संविधान का उल्लंघन करें या संविधान के अनुपूरक कोई बात बोले तब इन पे महाभियोग लगाया जा सकता है और इन्हें इनके पद से हटाया जा सकता है। फिर से फ्रेंड्स, अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति का महाभियोग है। अगर राष्ट्रपति जी संविधान का उल्लंघन करते हैं और संविधान की बातों का पालन नहीं करते हैं तो इन पर महाभियोग लगाकर इन्हें इनके पद से हटाया जा सकता है। हटाने के लिए नियम आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, महाभियोग पत्र लोकसभा या राज्यसभा दोनों में से कोई भी सदन में ला सकता है, पर शर्त यह है कि राष्ट्रपति जी को चौदह दिन पूर्व सूचना देनी होगी। मतलब महाभियोग पत्र लोकसभा या राज्यसभा दोनों में से कोई सदन ला सकता है। लाने से पूर्व लोकसभा या राज्यसभा जो लाते हैं ना, लाने से पूर्व राष्ट्रपति जी से अनुमति चौदह दिन पूर्व लेनी होगी। इसके बाद सभी सदस्यों का दो बटा तीन मेजोरिटी पास करना होगा। अगर दो बटा तीन बहुमत से वह बिल, महाभियोग बिल पास हो जाता है तो राष्ट्रपति जी को अपने पद से रिक्त करना पड़ेगा। तो I hope आप क्लियर हो गए होंगे। ये है आर्टिकल 61 राष्ट्रपति का महाभियोग। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है आर्टिकल 62। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है। आर्टिकल 62 पद का खाली होना और पद का भरना। देख सकते हैं फ्रेंड्स, राष्ट्रपति जी का पद निम्नलिखित स्थितियों में खाली होती है। फर्स्ट, पाँच वर्ष का कार्यकाल समाप्त होने पे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स, जब राष्ट्रपति जी का कार्यकाल समाप्त होते हैं ना, तो उनसे पहले जब यहाँ पे हम लोग कार्यकाल समाप्त हो गया, सपोज में मानिए पाँच वर्ष कार्यकाल समाप्त होने पे पद का, तो राष्ट्रपति जी के पद का तो खाली पद खाली हो ही गया है, तो इनसे पूर्व क्या करता है ना, इलेक्शन कमीशन फिर से राष्ट्रपति पद के लिए इनसे पूर्व ही कुछ दिन पहले ही इलेक्शन कमीशन इस पद को भरने होती राष्ट्रपति पद का चुनाव करवाता है। तो ये है राष्ट्रपति पद का खाली होना और भरना। सेकेंड है मृत्यु हो जाने पे, थर्ड है अभियोग लगाकर, चौथा है त्याग पत्र देने पे। तो फ्रेंड्स ये तीनों बातें आप लोग ध्यान में रखें। मृत्यु हो जाने पे या महाभियोग लगाने पर या त्यागपत्र देने पे अगर राष्ट्रपति जी का पद खाली हो जाता है तो इन स्थिति में क्या होता है ना फ्रेंड्स, उन खाली पदों को भरने के लिए इलेक्शन कमीशन छः महीने के भीतर उस पद को भरना अवश्य समझेगा और छः महीने के भीतर उस पद को भर दिया जाता है इलेक्शन कमीशन के द्वारा। मतलब छः महीने के अंदर ही अंदर क्या होता है तो राष्ट्रपति पद का चुनाव होता है। I hope आप क्लियर हो गए होंगे। तो ये है हमारा आर्टिकल 62, राष्ट्रपति के पद का खाली होना और राष्ट्रपति के पद का भरना। पाँच वर्ष का कार्यकाल समाप्त होने पे फिर से आप लोग देख सकते हैं, पाँच वर्ष का कार्यकाल समाप्त होने पे राष्ट्रपति का पद तो खाली होता है, लेकिन इनसे पूर्व जब राष्ट्रपति जी का पद खाली होना होता है उनसे पूर्व ही जो इलेक्शन कमीशन होता है ना, राष्ट्रपति जी का चुनाव फिर से करवा देता है, जिसके कारण क्या होता है, राष्ट्रपति जी का जो पद होता है वो वैकेंट नहीं रहता। I hope आप क्लियर हो गए होंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट आर्टिकल फ्रेंड्स ये है आर्टिकल 72। राष्ट्रपति जी के पास क्षमादान करने की शक्तियाँ होती है। जब सुप्रीम कोर्ट किन्हीं क्रिमिनल्स को, किन्हीं अपराधियों को अपराधी अपराधी को अपराध साबित कर देता है एवं उन्हें मृत्युदंड की सज़ा दी दे दी जाती है सपोज, तो राष्ट्रपति जी के पास शक्तियाँ होती हैं उन्हें क्षमा करने की। तो आप लोग देख सकते हैं किस प्रकार से क्षमा करते हैं। तो फर्स्ट है आपका लघुकरण, सेकेंड है आपका परिहार, थर्ड है विराम, फोर्थ है प्रतिलंबन। लघुकरण का अर्थ होता है फ्रेंड Friends दंड की प्रकृति को बदलकर, मतलब अगर सुप्रीम कोर्ट मृत्युदंड की पनिश दी हुई हो तो राष्ट्रपति जी उस प्रकृति को चेंज कर सकते हैं। पर याद रखें फ्रेंड्स, राष्ट्रपति जी चेंज तभी कर सकते हैं जब प्रधानमंत्री और कैबिनेट मंत्री ने राष्ट्रपति जी को सिफारिश किए हों कि आप कृपया इन्हें क्षमा कर सकते हैं या इनके क्षमादान, लेकिन राष्ट्रपति जी यहाँ पे बाध्यकारी नहीं होंगे। तो I hope आप क्लियर हो गए होंगे। लघुकरण में क्या होता है, दंड की प्रकृति को बदलकर, जबकि परिहार में बिना बदले हुए, दंड की प्रकृति को बिना बदले हुए, विराम मतलब विशेष परिस्थिति में, प्रतिलंबन में, प्रतिलंबन मतलब मृत्युदंड को स्थगित करके, मृत्युदंड की को स्थगित करते मतलब डेट को एक्सटेंड करके, डेट को बढ़ाकर। लेकिन जो मृत्युदंड की सज़ा है ना फ्रेंड्स, वो होना है तो होना ही है, क्योंकि दंड की प्रकृति को राष्ट्रपति जी बदल सकते हैं, लेकिन अगर मृत्युदंड की पनिश मिली हो ना तो उनकी प्रकृति को बदल नहीं सकते हैं, बल्कि उन्हें स्थगित कर सकते हैं, पोस्टपोन कर सकते हैं, एक्सटेंड कर सकते हैं। I hope आप क्लियर हो गए होंगे। तो चलते हैं आगे की ओर। फ्रेंड्स ये है हमारे राष्ट्रपति का अनुच्छेद। <clears throat> देखिए आर्टिकल बावन क्या कहता है, राष्ट्रपति के अनुच्छेद में भारत का एक राष्ट्रपति होगा, इनके बारे में हम लोग जान चुके हैं। आर्टिकल 53 में शक्तियां के बारे में हम लोग जान चुके हैं। आर्टिकल 54 निर्वाचक मंडल, इनके बारे में भी जान चुके हैं। आर्टिकल 55 चुनने की प्रक्रिया किस प्रकार से चुनते हैं, और चुनने की प्रक्रिया दो प्रकार से, सामान्य अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली और एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा। 56 कार्यालय इनका पाँच वर्ष का, मिनिमम मिनिमम क्राइटेरिया पैंतीस वर्ष, संतावन एक बार राष्ट्रपति चाहे जितने बार बन सकता है। योग्यता इनका आप लोग जान चुके हैं। कार्यकाल की दशा, ये लीडर हुआ, सभी जितने भी अनुच्छेद है उनका लीडर हुआ। आर्टिकल 59, 60 शपथ, इकसठ महाभियोग। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। I hope आपको ये लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपके लिए ज़रा सा भी हेल्पफुल रहे तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, bye bye and take care.